सबसे पहले हम बात करेंगे फाइन ऑर्गेनिक के बारे में। सो फाइन ऑर्गेनिक की बात करें तो कल के दिन इन स्टॉक में लगभग एक से लेकर हमें सवा एक परसेंट की गिरावट देखने को मिला। लेकिन कल के दिन दोस्तों इन स्टॉक के यानी कि इस कंपनी के हमें क्वार्टर थ्री के नंबर भी देखने को मिला था, बट बाजार क्लोज होने के बाद हमें वो नंबर देखने को मिला। सो, कैसे रहे फाइन ऑर्गेनिक के नंबर, वो डायरेक्टली नंबर के ऊपर जाने से पहले अगर हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें जैसे कि स्टॉक के परफॉर्मेंस, अगर आप फाइन ऑर्गेनिक के पिछले एक साल के परफॉर्मेंस को देखोगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा अप्स एंड डाउन देखने को मिल जाएगा। आप देख पाएंगे बहुत बड़े बड़े गिरावट भी आपको देखने को मिलेगा, फिर बहुत ही शॉर्ट टाइम में एक बहुत बड़े कमबैक भी देखने को मिलेगा। फिर जैसे वो कमबैक करता है यानी कि जो फाइव थाउजेंड के लेवल को वो जैसे ही अचीव करता है बट उस लेवल को वो सस्टेन नहीं कर पाता है, फिर दोबारा स्टॉक में हमें उसी प्रकार से गिरावट देखने को मिल जाता है। फिर अगेन वो कमबैक करता है, फिर फाइव थाउजेंड को अचीव करता है, फिर उस लेवल को सस्टेन नहीं कर पाता है, फिर स्टॉक में दोबारा हमें करेक्शन देखने को मिल जाता है और फिर कमबैक किया, फिर गिरावट, आप स्टॉक इसी रेंज में है। मतलब पिछले एक साल में इन स्टॉक ने हमें बहुत ही ज़्यादा अप्स एंड डाउन दिखा है। और ये जो स्टॉक बार बार तेज़ी दिखाता है, ये जो फाइव थाउजेंड को अचीव करता है और इस लेवल को जो वो सस्टेन नहीं कर पाता है, तो उसके पीछे का एक ही रीज़न है कि कंपनी के फंडामेंटल, क्योंकि वो इस फाइव थाउजेंड की इंपॉर्टेंट लेवल को वो अचीव तो कर लेता है पर उस लेवल को पास सस्टेन दिखा के फिर आगे रैली दिखाने के लिए कंपनी के नंबर स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, जो कि फिलहाल के हिसाब से पिछले कुछ क्वार्टर से इन कंपनी के नंबर हमें कंसिस्टेंसी एक तरफा खराब और खराब ही देखने को मिले। तो कि इस बार भी फाइन ऑर्गेनिक के जो नंबर है क्या क्यू वन क्यू बेस पे, क्या दोनों बेसिस पे क्वार्टरली ईयरली दोनों बेसिस पे इस बार के नंबर भी खराब आएंगे, अगर खराब आएंगे तो कितने खराब आएंगे। उसी के साथ साथ इस नंबर को देख के आज के दिन तो बाजार क्लोज है और कल संडे, कल भी बाजार क्लोज रहेगा, तो मंडे के दिन बाजार किस प्रकार के रिएक्शन दिखा सकता है, तो उन पॉइंट को भी हम डिटेल में कवर करने की ज़रूर कोशिश करेंगे। बस सबसे पहले देख लेते हैं कि ये नंबर हमें कैसा लगे और उसके साथ ये नंबर मंडे के दिन बाजार को किस प्रकार का, मतलब बाजार किस प्रकार के रिएक्शन दिखा सकते हैं। सो हम आ चुके हैं कंपनी के नंबर के ऊपर। तो सबसे पहले टोटल इनकम की बात करें तो आप देख सकते हो ये सारी चीज़ें दोस्तों मिलियंस में रहेगी। तो फिफ्टी जो कि इस बार की इनकम है दोस्तों fifty thousand five eighty four millions, तीन मंथ पहले fifty five thousand seven sixty four और एक साल पहले seventy seven thousand five hundred के आसपास। तो सेवेंटी सेवन थाउजेंड के इनकम अगर मैं रफली बात करूँ तो, तो डाउन होके फिफ्टी थाउजेंड और तीन मंथ पहले जो फिफ्टी फाइव थाउजेंड के इनकम थे जो कि वो भी डाउन होके फिफ्टी थाउजेंड, यानी कि ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे कंपनी के नंबर में हमें मैसिव गिरावट देखने को मिल रहा है। उसके बाद आ जाता है कंपनी के एक्सपेंस के ऊपर। तो कैसे रहे कंपनी के टोटल एक्सपेंस, तो अगर हम एक्सपेंस की बात करें तो thirty eight thousand five hundred forty, तीन मंथ पहले forty two thousand four hundred fifty six और एक साल पहले sixty one thousand three hundred के आसपास। तो इनका माइनस एक्सपेंस आ जाता है प्रॉफिट। कौन सी प्रॉफिट, आप बोल सकते हो ऑपरेटिंग प्रॉफिट, यानी कि प्रॉफिट बिफोर टैक्स। तो वो आप देख सकते हो कि बारह हज़ार, तीन मंथ पहले तेरह हज़ार तीन सौ और एक साल पहले सोलह हज़ार। सो सोलह हज़ार के प्रॉफिट डाउन होके बारह हज़ार और तेरह हज़ार के प्रॉफिट डाउन होके बारह हज़ार। तो साफ साफ कंपनी की जो प्रॉफिट है विदाउट एडजस्टमेंट के, उसमें हमें एक अच्छे खासे गिरावट देखने को मिल रहा है। बट ये एक्चुअल नेट प्रॉफिट नहीं है। इसके बाद बहुत सारे आपको टैक्सेस देखने को मिल जाएगा, बहुत सारे आपको एडजस्टमेंट देखने को मिल जाएगा। सारी चीज़ों को कट करने के बाद जो कंपनी के एक्चुअल नेट प्रॉफिट है, जिस नेट प्रॉफिट को मंडे के दिन बाजार भी कंसिडर करेगा और ये नेट प्रॉफिट आपको हर न्यूज़ चैनल के ऊपर देखने को मिल जाएगा। और वो नेट प्रॉफिट है दोस्तों, आप देख सकते हो ये रहा प्रॉफिट फॉर द पीरियड और द ईयर, तो 9,420 करोड़ एक साल सॉरी तीन मंथ पहले 10,300 के ऊपर और एक साल पहले 10,600, सो दस हज़ार छः सौ करोड़ के नेट प्रॉफिट जो कि डाउन होके 9,400 करोड़ और तीन मंथ पहले जो लगभग 10,300 करोड़ के ऊपर थे कंपनी के नेट प्रॉफिट जो कि डाउन होके 9,420 करोड़। तो ईयरली बात करें या क्वार्टरली बात करें, साफ साफ कंपनी के जो नंबर है हमें दोनों बेस पे अच्छे खासे हमें गिरावट देखने को मिल रहा है। और सेम इसी के अगर आप अर्निंग पर शेयर को देखोगे यानी कि ईपीएस, तो आप देख सकते हो कि थर्टी पॉइंट सेवन थ्री, तीन मंथ पहले थर्टी थ्री पॉइंट सेवन वन और एक साल पहले thirty four point six five, so thirty four का थर्टी, थर्टी थ्री का थर्टी, तो साफ साफ कंपनी के जो नंबर है हमें क्वार्टरली ईयरली दोनों बेस पे हमें डाउन ही देखने को मिले। तो क्या इस नंबर को मंडे के दिन क्या इन स्टॉक में गिरावट दिखाएगा? क्योंकि अगर हम नंबर को देखें तो वैसे देखा जाए क्वार्टरली तो वैसे ही जो क्वार्टर टू के नंबर थे वैसे बहुत ख़राब थे और इस बार तो इसने क्वार्टर टू से भी ख़राब नंबर प्रेजेंट किया, तो क्या उस नंबर को बाज़ार गिरावट दिखाएगा? तो फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है। तो ऐसा क्यों? ऐसा दोस्तों इसलिए क्योंकि इससे पहले केमिकल ग्रुप के और एक दिग्गज और एक large cap blue chip company जो कि S R F limited, so हाल ही में इसने भी अपना क्वार्टर के नंबर प्रेजेंट किया था और जिनमें कंपनी के जो नंबर थे तो प्रॉफिट में हमें 50% के फॉल देखने को मिला, जो कि एक साल पहले जो कंपनी का प्रॉफिट था 510 करोड़ के भी ऊपर, जो कि इस बार डाउन होकर सीधा 250 करोड़ के आसपास। और सिर्फ इतना ही नहीं कि सिर्फ इसने ईयरली बेसिस पे डाउन दिखा है, अगर आप इसके क्यू वन क्यू बेस पे नंबर को देखोगे तो क्यू वन क्यू बेस पे नंबर भी एस आर एफ का आपको खराब ही देखने को मिलेगा। और इतने नंबर खराब दिखाने के बाद भी बाजार ने उस नंबर को नेक्स्ट दिन गिरावट की जगह एक अच्छे खासे तेजी के साथ अप्रिशिएट भी किया था। शायद से तो शायद से बाजार पहले से मान के चल रहे थे कि जितनी भी केमिकल कंपनी उनके नंबर इस बार भी दोनों बेसिस पे क्वार्टरली यानी दोनों बेसिस पे हमें एक मैसिव गिरावट देख मतलब मैसिव गिरावट देखने को हमें मिल सकता है। तो एस एक लीडिंग कंपनी, एक ब्लू चिप कंपनी होने के बाद भी 50% अपने प्रॉफिट में डाउन, मतलब दोनों बेसिस पे इतने खराब नंबर दिखाने के बाद भी इस नंबर को बाजार ने इतने कमाल की तरह से अपसेट किया। तो शायद से जो कल के दिन फाइन ऑर्गेनिक ने जिस प्रकार के खराब नंबर प्रेजेंट किया याली क्वार्टरली दोनों बेसिस, शायद से देखते हैं इस नंबर को बाजार मंडे के दिन किस प्रकार का रिएक्शन दिखाता है। वैसे देखा जाए कंपनी लॉन्ग टाइम के लिए बहुत ही कमाल की कंपनी है, फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है, पर जो जो केमिकल सेक्टर में हमें स्लो डाउन देखने को मिला। सो इनके चलते हर एक कंपनी को हमें हमें ये ज़्यादा उनके इनकम में हमें इस प्रकार की इम्पैक्ट देखने को, मतलब एक डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। और ऊपर से इसने पाँच पाँच साल में बहुत ही कमाल के रिटर्न बना के दिया। आज भी देखोगे टॉप लेवल से फोर्टी फोर्टी परसेंट गिरावट होने के बाद भी जो नेट रिटर्न है वो लगभग तीन सौ परसेंट के ऊपर। तो ठीक है, हो सकता है कि स्टॉक में अगर और दो चार पाँच परसेंट गिरावट हो भी जाता है तो उससे भी आपको पैनिक करने की जरूरत नहीं, क्योंकि अल्टीमेटली कोई अगर लॉन्ग टाइम के लिए सोच रहा है तो डेफिनेटली लॉन्ग टाइम ये कंपनी आपको बहुत अच्छे खासे रिटर्न बना के दे सकता है। 2018 में ये लिस्टिंग हुआ और जब से ये लिस्टिंग हुआ बहुत ही एक तरफा भागा और यहाँ पे जाके उनकी ग्रोथ हमें रुकते हुए देखने को मिला। और इसके पीछे का रीज़न है कि इनके सेक्टर में, पूरे सेक्टर में हमें डिमांड के स्लो डाउन देखने को मिला। तो ये डिमांड के स्लो डाउन हमेशा नहीं रहेगा, फिर से कभी ना कभी आपको इनके डिमांड फिर से पीक पे आते हुए देखने को मिलेगा और ये जो अच्छी कंपनी है इनमें भी आपको एक अच्छे खासे कमबैक देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपके पास फाइन ऑर्गेनिक है, ये कोई भी फंडामेंटल केमिकल कंपनी है तो उनके नंबर भी शायद से वो आपको इस बार के क्वार्टर थ्री के नंबर खराब देखने को मिले, लेकिन अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए होल्ड करोगे तो डेफिनेटली वो कंपनी आपको आराम से एक अच्छे खासे डिसेंट रिटर्न ज़रूर बना के दे देगा। लेकिन फिर भी मंडे के दिन किस प्रकार के रिएक्शन दिखाता है, क्या ऐसे खराब नंबर को भी बाजार तेजी दिखाता है या थोड़ा बहुत गिरावट दिखाता है, उसके लिए आप चाहो तो मंडे के दिन आप फाइन ऑर्गेनिक को आप अपने फोकस बना के रख सकते हो। देन बात करेंगे दोस्तों बजाज फाइनेंस लिमिटेड। अगर हम बजाज फाइनेंस की बात करें तो कल के दिन मतलब बहुत दिन बाद एक छोटा मोटा तेजी देखने को मिला, लगभग दो परसेंट के आसपास की तेज़ी। क्योंकि अगर बाकी आप पिछले पाँच दिन की परफॉर्मेंस को देखोगे तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक बहुत बड़ी नोज डाइव गिरावट देखने को मिला। और ये जो गिरावट स्टॉक में हुआ था उसके पीछे का कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर का रिएक्शन था। अगर हम नंबर की बात करें, हमेशा की तरह बजाज फाइनेंस ने इस बार भी लॉन्ग टाइम के लिए एक अच्छे नंबर पेंट किया, बट शॉर्ट टाइम में जो इनके बैड लोन है दोस्तों, आप देख सकते हो जो इनके बैड लोन है उनमें हमें एक बहुत अच्छे खासे इंक्रीज होते हुए देखने को मिला। लगभग अगर आप ईयरली बेसिस देखोगे जो कंपनी के प्रोविज़न है उसमें हमें लगभग 44 से लेकर 45 परसेंट के मैसिव जंप देखने को मिला। और इन्हीं के चलते इनके जो ग्रॉस एनपीए है फिर जो नेट एनपीए है उसमें भी आपको क्यू वन क्यू बेसिस पे एक अच्छे खासे आपको ग्रो मतलब इंक्रीज देखने को मिल जाएगा। ये आप देख सकते हो पॉइंट नाइन वन से सीधा पॉइंट नाइन फाइव, और अगर आप नेट एनपीए को देखोगे तो पॉइंट थ्री वन से पॉइंट थ्री सेवन। तो इन्हीं इसी चीज़ों को मान के दोस्तों, इन्हीं चीज़ों को पकड़ के स्टॉक में हमें अच्छे खासे एक सेल ऑफ करते हुए देखने को मिला। बट जैसे मैंने कहा, अगर आप एक लॉन्ग टाइम इन्वेस्टर और लॉन्ग टाइम के लिए अगर आपने बजाज फाइनेंस में इन्वेस्टमेंट किया तो आप डेफिनेटली इनमें बने रह सकते हो। और ये जो गिरावट स्टॉक में हुआ है नंबर के बाद इस प्रकार के, ये गिरावट ऐसे नहीं कि पहली बार कंपनी के नंबर के बाद ये गिरावट दिखा, इससे पहले जितनी भी बार कंपनी ने अपना नंबर प्रेजेंट किया, हर बार कंपनी के नंबर आने के बाद स्टॉक में हमें मैक्सिमम टाइम हमें गिरावट ही देखने को मिलता है। तो ये गिरावट एक तरह से देखा जाए तो वो आपके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि जो स्टॉक कुछ टाइम पहले सात हज़ार के ऊपर थे, आठ हज़ार के ऊपर थे, अब वो नंबर के बाद आपको सात हज़ार के नीचे मिल रहे हैं। तो अगर आप चाहो, अगर आपको ये कंपनी अच्छी लगती है लॉन्ग टाइम के लिए, तो डेफिनेटली ये इस गिरावट का आप चाहो तो लॉन्ग टाइम के लिए फ़ायदा उठा के भी चल सकते हो। क्योंकि ये स्टॉक अगर देखा जाए तो नंबर के बाद जो स्टॉक गिरा है तो अभी आपको ये स्टॉक लगभग सिक्सटीन से लेके टोटल एटीन परसेंट तक आपको करेक्ट मतलब गिरावट में देखने को मिल जाएगा। तो कोई अगर फ्रेश एंट्री लेने के बारे में सोच रहे थे बट वो नंबर के लिए वेट कर रहे थे, तो कंपनी ने लॉन्ग टाइम के लिए अच्छे नंबर प्रेजेंट किया। तो अगर आप चाहो तो एटीन परसेंट के डिस्काउंट में या सेवनटीन से लेकर सिक्सटीन परसेंट डिस्काउंट में आप एक स्टॉल में से आप अपना इन्वेस्टमेंट के जर्नी इन स्टॉक में शुरुआत करके चल सकते हो। क्योंकि अगर आप इसके दो सवा दो साल के टेक्निकल को भी देखोगे तो इसी ग्राफ में है। और जैसे मैंने कहा जो एक लार्ज कैप कंपनी होता है, स्टॉक होता है, वो ऐसे ही चलते हैं, दो दो तीन तीन साल स्टॉक चलेगा नहीं। उसके बाद जब स्टॉक में तेजी आएगा सीधा आठ हज़ार को ब्रेक करके नौ दस बारह पंद्रह भी आपको मतलब उसी लेवल से भी आपको पैसा कुछ ही मंथ के अंदर वो आपको डबल करते हुए देखने को मिल जाएगा। और ऐसे स्टॉक आपने बाकी आपने बजाज ऑटो में देखा होगा, रिलायंस इंडस्ट्री में देखा होगा, और भी लार्सन टूब्रो में देखा होगा। इस प्रकार के जो ब्लू चिप कंपनी होते हैं लाख लाख करोड़ के मार्केट कैप, तो उनका ग्रोथ ऐसे ही रहता है, दो दो तीन तीन साल चलेगा नहीं, बट जब स्टॉक चलेगा जितना आप सोचते हो कि आपको तीन साल में वो रिटर्न बना के देना चाहिए, वो आपको तीन मंथ पे बना के देते हैं। बट वो तीन मंथ कब आएगा वो किसी को नहीं पता। इसलिए अगर आप बने हो तो बिंदास बने रह सकते हो। अगर आप होल्ड करोगे तो ये ऐसे कंपनी है जितना आप सोचते हो उतना आपको लॉन्ग टाइम में ये ज़रूर रिटर्न बना के दे देगा। अगर कोई एंट्री लेने के बारे में सोच रहा है तो आप चाहो तो सेवनटीन से लेकर एटीन परसेंट डिस्काउंट में bajaj finance जैसे एक इंडेक्स वाले स्टॉक में, ऐसे फंडामेंटल वाले स्टॉक में, अपने सेक्टर का लीडिंग वाले स्टॉक है, मतलब लीडिंग कंपनी, इनमें आप एक स्टॉक में से इस लेवल से आप अपना शुरुआत करके चल सकते हो। और बस इतना ही कहना चाहूँगा, कोई अगर लॉस में बेचने के बारे में सोच रहा है, अगर आप bajaj finance जैसे कंपनी को लॉस में बेचोगे तो मतलब लॉन्ग टाइम में मतलब मार्केट में टिकना है, फिर मार्केट से बड़ा पैसा कमाने के लिए आपको मतलब बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें हो सकता है। तो अगर आपके पास bajaj finance है, लॉस में भी ऐसे स्टॉक आप बिंदास होकर आराम से बने रह सकते हो। अगला स्टॉक की बात करें दोस्तों एफएल इंडिया। अगर हम affle इंडिया की बात करें तो ये स्टॉक आज के दिन बहुत फोकस में रहेगा। फोकस में क्योंकि कुछ टाइम बाद ही आपको affle इंडिया के नंबर देखने को मिल जाएगा। और ये भी स्टॉक पिछले ढाई पौने तीन साल से इसने भी मतलब कुछ भी रिटर्न बना के नहीं दिया, एक बहुत लंबे कंसोलिडेशन में। अगर आप नेट तेजी को देखोगे तो छः सौ सवा छः सौ परसेंट के आसपास, बट ये सिर्फ और सिर्फ एक से डेढ़ साल की तेजी था, उस बीच में कोविड भी था। और उसके बाद जो स्टॉक ने ये मतलब कंसोलिडेशन दिखाना अपना शुरू किया, अभी तक लगभग ढाई से तीन साल स्टॉक इसी रेंज में अपना कंसोलिडेट कर रहा है। तो अगर इस लेवल को ब्रेक करना है तो कंपनी के नंबर बहुत स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। तो कुछ देर बाद कंपनी के नंबर आ जाएंगे, तो देखते कंपनी के नंबर किस प्रकार के आते हैं। अभी तक देखा जाए तो कंपनी के नंबर कोई ख़राब भी नहीं थे और ना ही कोई सुपर डुपर नंबर थे, एक बहुत ही म्यूटेड, हाँ सेल्स में ग्रोथ है आप देख सकते हो, बट वो वाली ग्रोथ नहीं है जिस, जिस टाइप की ग्रोथ बाजार एक्सपेक्ट करके चल रहा है। अगर स्टॉक को बहुत बड़े ब्रेकआउट दिखाना है, बहुत बड़े तेजी दिखाना है, तो कंपनी के नंबर भी जैसे kpitt के नंबर है, kpitt इतने टॉप पे होने के बाद क्यों भाग रहा है, क्योंकि कंपनी के नंबर इतने कमाल के हैं।
टॉप पे टॉप कंपनी के नंबर बनाते ही जा रहे हैं। तो सेम अगर कंपनी मान लो ये चार सौ नहीं पाँच सौ छः सौ करोड़ के सेल्स दिखा दे, जितना बाजार एक्सपेक्ट भी ना करे, तो डेफिनेटली स्टॉक में बहुत बड़ा रॉकेट की तरह तेजी आएगा। तो देखते हैं कुछ देर बाद कंपनी के नंबर आ जाएगा तो किस प्रकार के कंपनी के नंबर आते हैं। अगला स्टॉक की बात करें कोपेट लिमिटेड, अगर हम कल के दिन की परफॉर्मेंस की बात करें तो तीन सौ तीन परसेंट तक हमें डाउन देखने को मिला था। बट अगर पिछले सिक्स मंथ की परफॉर्मेंस को देखोगे तो लगभग आपको पाँच सौ परसेंट तक तेजी देखने को मिल जाएगा। पाँच साल में बारह सौ से लेके तेरह सौ परसेंट के आसपास। तो बहुत ही इसने कमाल की परफॉर्मेंस दिखा है और मैक्सिमम तेजी यहाँ पे बने। और इसके पीछे का और एक रीज़न है कि हाल ही में कंपनी ने वन एस टू वन का और उसी के साथ साथ वन एस टू टेन का हमें स्प्लिट का अनाउंसमेंट करते हुए देखते मतलब वन एस टू वन का बोनस और वन एस टू टेन का स्प्लिट। तो जिनके पास है उनके लिए लॉटरी लग चुका है, आपके पास है नहीं तो ऐसे कॉर्पोरेशन देख के मत जाना, अच्छे स्टॉक के साथ रहोगे तो वो भी।